हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है Krystal All Study चैनल पर। This side Pushpendra Singh, your mentor for history domain as well as for CUET general test history. चलिए आज हम बेटा कंटिन्यू करेंगे जो पीछे हमने पढ़ा था हमारे लेक्चर में, गांधीज इम्पैक्ट इन इंडिया। पीछे आपने चीजें देखी कि हाँ, पूना पैक्ट होता है। पूना पैक्ट के बाद यहाँ पर गांधी जी कम्युनल अवार्ड देता है मैकडोनल्ड, ठीक है, जिसमें सेपरेट इलेक्ट्रॉन देने की बात होती है, ये सारी चीजें होती हैं। तो उसके बाद वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो जाता है। अब वहीं से हमें सारी चीजें डिस्कस करनी है। 1939 से बच्चों 1945 तक वर्ल्ड वॉर सेकंड चलता है। इस बीच क्या होता है कि ब्रिटिश क्या करती है कि ब्रिटिश जो लंदन वाली ब्रिटिश है वो क्या करती है, without consulting with the Indians, without consulting with the Indians उनको कहती है कि आप वॉर में हमारे साइड से लड़ो, ठीक है। अपने सोल्जर्स को, इंडियन सोल्जर्स को बुलाने लगते हैं कि हाँ आइए आइए लड़िए। तो इसी के कारण क्या होता है, Gandhi ji demanded an immediate end to the British rule as a price for Indian support. वो कहते हैं कि हम रेडी हैं सपोर्ट करने के लिए, लेकिन आपको अपना एंड इसको एंड करना होगा ब्रिटिश रूल को, ठीक है। तो ये था बेटा एक इंपॉर्टेंट इवेंट। उसके बाद 1942 का क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट होता है, जिसमें मास प्रोटेस्ट होता है। इसमें गांधी जी कॉल देते हैं डू और डाई। ये आपको याद रखना है कि डू और डाई का बेटा कॉल कौन से मूवमेंट में दिया था गांधी जी ने, उन्होंने दिया था क्विट इंडिया मूवमेंट में। किसमें दिया था? क्विट इंडिया मूवमेंट में। नेक्स्ट आता है कम्युनल टेंशन 1946 की and direct action day. Direct action day किससे रिलेटेड है बेटा? ये रिलेटेड है मुस्लिम लीग से, जिसमें मोहम्मद अली जिन्ना क्या कहते हैं कि आपको डायरेक्टली, मतलब वो पाकिस्तान की डिमांड के लिए उन्होंने डायरेक्ट एक्शन डे रखा था। इसमें क्या होता है कि माउंट बेटन, माउंट बेटन एक अपना प्लान देते हैं, Mountbatten plan for partition, जिसके कारण कम्युनल राइट्स होते हैं। और Gandhi ji effort for communal harmony, वो कोशिश करते हैं गांधी जी कि हाँ कम्युनल हार्मनी सोसाइटी में बनी रहे, लेकिन बेटा ऐसा नहीं होता, जिसके कारण आगे चल के कहीं ना कहीं एक ट्रेजिक पार्टीशन होता ही होता है। 1947 में आप सभी को पता है कि इंडिया और पाकिस्तान दो अलग-अलग नेशंस बनते हैं, ठीक है, स्टेट्स बनते हैं। और इंडिया यहाँ पर 1947 फिफ्टींथ, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त को इंडिपेंडेंस पाती है। दूसरी तरफ पाकिस्तान जो इंडिपेंडेंस पाता है वो फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त 1947 में, ठीक है, ये दो चीज़ें होती हैं। इसके बाद होता है Gandhi silent observance on the Independence Day. उसके बाद कहीं ना कहीं कम्युनल वायलेंस चलते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपने पढ़ी गांधी से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट मेजर इवेंट्स थे। अब उनसे रिलेटेड कुछ आप फैक्ट्स देख लीजिए। गांधी जी का जन्म होता है अक्टूबर टू 1869 में, ठीक है, अक्टूबर टू 1869 में। कहाँ पर होता है? पोरबंदर गुजरात में। कहाँ पे होता है? पोरबंदर गुजरात में। उनके पेरेंट्स कौन थे? करमचंद गांधी और पुतली बाई। करमचंद गांधी और पुतली बाई। गांधी जी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, चाहे वो सीयूटी का एग्जाम हो या कोई भी आपका एग्जाम हो, वहां पर गांधी जी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो ये आपको एज ए जनरल लेके चलना है कि हाँ गांधी जी से रिलेटेड हमें हर चीज़ याद रखना है। उन्होंने लॉ कहाँ से पढ़ा? लंदन से पढ़ा and then he became a barrister, ठीक है।
ये इनके पॉलिटिकल गुरु का क्या नाम था? गोपाल कृष्ण गोखले। ये सवाल बेटा वन लाइनर्स में आता है, वन लाइनर्स में ये सवाल आपको आ सकता है कि गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु का क्या नाम था? गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले। उसके बाद इनकी फिलोसफिकल जो इन पे इन्फ्लुएंसेज रहे कि हाँ यार आप किससे इन्फ्लुएंस थे, तो he was inspired mostly by John Ruskin's unto this last, ठीक है, और Thoreau's concept of civil disobedience, Leo Tolstoy की टीचिंग से, बाइबल से, भगवत गीता का इन पे सबसे ज़्यादा प्रभाव था इन सभी में। तो ये चीज़ें भी आपको याद रखनी है। एक और वन लाइनर आता है कि गांधी जी का महात्मा, महात्मा, हम्म, टाइटल किसने दिया? तो महात्मा का टाइटल इनको दिया था रविंद्रनाथ टैगोर ने। किसने दिया था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। कब दिया था? 1917 में दिया था, ठीक है, ये आपको याद रखना 1917 में। और इसी तरह आता है एक सवाल और कि गांधी जी को कैसर हिंद का अवार्ड बेटा किस लिए मिला था? तो उनको उनके एफर्ट के लिए मिला था, इंडियन एम्बुलेंस कॉर्प्स के लिए, ठीक है, जो उन्होंने एम्बुलेंस सर्विस चलाई थी उसके लिए उनको मिला था। गांधी जी ने कैसर हिंद का अवार्ड कब वापस किया था? जलियांवाला बाग मैसेकर के बाद उन्होंने वो चीज़ वापस रिटर्न कर दिया था। और असैसिनेशन गांधी जी का कैसे होता है? नाथुराम गोडसे उनका असैसिनेशन कर देते हैं, ठीक है, 30 जनवरी 1948 को न्यू दिल्ली में। His death is mourned annually as Martyrs Day, ठीक है, हर साल हम 30 जनवरी को एज अ मार्टियर्स डे मनाते हैं। He is popularly known as father of the nation, ठीक है। His philosophy of non violence, आज भी बेटा जितने भी सिविल राइट्स के लिए या फिर फ्रीडम के लिए फाइट्स होती हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, कहीं ना कहीं गांधी जी का नाम लिया जाता है, जिन्होंने विदाउट वेपन्स किसी देश को आज़ादी दिलाई हो। चलिए अब हम यहाँ पर कुछ एमसीक्यूज वगैरह करेंगे, ठीक है, और एमसीक्यूज में देखेंगे कि क्या-क्या आ सकता है। तो सबसे पहला एमसीक्यू आता है हमारा यहाँ पर सत्याग्रह पर है, एक सेकंड। हम्म, सबसे पहला आपका क्वेश्चन आता है, what is the meaning of satyagraha as coined by Mahatma Gandhi. तो महात्मा गांधी ने जो सत्याग्रह का लॉन्च किया उसको क्या कहेंगे आप लोग? तो ये बहुत सत्य की ग्रह, देखो कहीं ना कहीं इसके नेम से पता लग रहा है, ट्रुथ फोर्स, ठीक है, इसका नाम क्या आंसर होगा बच्चों? ट्रुथ फोर्स। तो ये आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which incident led Gandhi ji to call off non cooperation movement in 1922। तो 1922 में आ, कौन सा ऐसा मूवमेंट था जिसके कारण उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस लिया? तो इसका आंसर है चौरी चौरा, चौरी चौरा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what party was formed by Motilal Nehru, C R Das and others in 1923। तो 1923 में मोतीलाल नेहरू, सी आर दास ने कौन सी पार्टी फॉर्म करी थी? तो Swaraj party, and this party was within Indian National Congress, ठीक है, एक फैक्शन टाइप आप मान सकते हो उसी के अंदर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which movement saw Gandhi marching to the Arabian Sea to protest the salt tax. Salt tax के लिए गांधी जी कौन से मूवमेंट के लिए, ऐसा कौन सा मूवमेंट बेटा जो सॉल्ट टैक्स से रिलेटेड है इन सभी में से? तो आप इसका आंसर दीजिए। काफ़ी आसान है, इसको और टफ बनाया जा सकता था लेकिन ये काफ़ी इजी इजीली दिया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा सॉल्ट सत्याग्रह। क्या आंसर हो जाएगा? सॉल्ट सत्याग्रह। ठीक है, ये यहाँ पर सिविल डिसोबीडियंस दी होती तो भी आपको आंसर वही देना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, in which year did Mahatma Gandhi call for quit India movement. तो क्विट इंडिया मूवमेंट के लिए गांधी जी ने कब बोला था? तो क्विट इंडिया मूवमेंट के लिए कब स्टार्ट हुआ था बच्चों? 1942 में। कब स्टार्ट हुआ था? 1942 में। डू और डाई का नारा उन्होंने इसी में दिया था। क्विट इंडिया में कौन सा नारा दिया था? डू और डाई का नारा। ठीक है, ये आपको याद रखना। When was Mahatma Gandhi assassinated? Mahatma Gandhi का असैसिनेशन कब हुआ था? तो थर्टीएथ ऑफ जनवरी 1948 को। थर्टीएथ ऑफ जनवरी 1948 को उनका असैसिनेशन नाथूराम गोडसे ने दिल्ली में किया था। Which of the following books is an autobiography of Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi की ऑटोबायोग्राफी इसमें से कौन से है? My experiments with truth. My experiments with truth, ये राइट आंसर है। What is the nickname given by Gandhi ji by to Gandhi ji by Rabindranath Tagore को? उन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को कौन सा निकनेम दिया था? तो काफी आसान आपका ये आंसर हो सकता है, अगर आपने लेक्चर को अच्छे सुना है तो महात्मा, महात्मा का टाइटल उन्होंने दिया था। In which city Mahatma Gandhi break the salt law? तो उन्होंने कहाँ पे, डांडी में, ठीक है, डांडी मार्च भी कहा जाता है। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को कहाँ से स्टार्ट करा गया था? साबित साबरमती आश्रम से। तो ये सारे आज के बेटा क्वेश्चंस थे। आई होप आपको ये सारे क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। एक बार इनको देखेगा, रिवीजन कीजिएगा। अगर आपको कोई भी हमारे कोर्सेज रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए, हमारा सामर्थ्य बैच चल रहा है सीयूईटी बच्चों के लिए जो 2024 में अपना एडमिशन लेना चाहते हैं किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, तो एक बार आप इस पर मैसेज कर दीजिए that I want to join the course, तो आपको उस कोर्स में ऐड कर लिया जाएगा। क्रिस्टल ऑल इंडियन हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप सारा कंटेंट वहां जाके अवेल कर सकते हैं। krystalallqueries@gmail.com हमारी ऑफिशियल ईमेल आईडी है, कोई भी क्वेरी हो आप वहां भी पूछ सकते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिएगा। थैंक्स अ लॉट बच्चों, दैट्स इट फॉर टुडे।